डियर फ्रेंड्स, मैं रामफल मोर एडवोकेट आपका नो दिला चैनल में हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूँ। तकनीकी खराबी के कारण लेक्चर में व्यवधान आ गया और सेक्शन चार सौ इक्यावन से चार सौ छप्पन सेवन गलती से कट गए, उनको दोबारा बोल रहा हूँ। दोबारा उनकी स्टडी करेंगे, दोबारा से चर्चा करेंगे। इससे पहले के सेक्शन चार सौ इक्यावन से चार सौ उनसठ के ऊपर चर्चा करें। मैं आप लोगों को ये बता देना चाहता हूँ कि जो संपत्ति सेक्शन चार सौ इक्यावन से चार सौ उनसठ के तहत रिलीज़ की जाती है, सुपुर्दारी पर दी जाती है, वो कौन सी प्रॉपर्टी है और किन सेक्शंस के तहत न्यायालय में के सामने पेश होती है या पुलिस के सामने ले आई जाती है या पुलिस के सामने आती है। आप देखेंगे कि अरेस्ट पर्सन की तलाशी ली जाती है सेक्शन सत्तावन सीआरपीसी के तहत। इसी प्रकार सेक्शन तिरानवे, चौरानवे, पचानवे, सेक्शन सौ सीआरपीसी और सेक्शन एक सौ पैंसठ सीआरपीसी हैं, जिनके तहत बहुत सी वस्तुओं को, बहुत सी संपत्ति को पुलिस द्वारा कब्जे में लिया जाता है और केस में माल मुकदमा बनाई जाती हैं। आप देखेंगे कि वो कौन-कौन से केस हैं, जैसे चोरी का केस है, थेफ्ट का केस है, मर्डर का केस है, रेप का केस है, फेक करेंसी का केस है, एक्साइज एक्ट है, एनडीपीएस है, कॉस्मेटिक है, एम वी एक्ट है। तो इन सारे केसेस के अंदर जो है बहुत सी चीज़ें ली जाती हैं। जैसे मर्डर केस के अंदर खून का पुलंदा लिया जाता है। अब वो खून का पुलंदा जबकि उसकी चोरी होने का कोई भय नहीं है, लेकिन जब वो केस की डिस्पोजल होगी तो उसको थाने के अंदर या वहाँ पर रखने का तात्पर्य भी क्या है, इसलिए उसको भी डिस्पोज ऑफ करने का आदेश न्यायालय करता है। तो अब मैं जिन सेक्शंस के बारे में चर्चा करने जा रहा हूँ वो पहला सेक्शन है चार सौ इक्यावन। चार सौ इक्यावन क्या है कि जब कोई संपत्ति किसी जांच या विचारण के समय किसी न्यायालय के सामने पेश की जाती है, तब न्यायालय उस जांच या विचारण के ख़त्म होने तक उस संपत्ति की प्रॉपर कस्टडी का आदेश दे सकता है। जो भी उचित समझे, जो भी ठीक समझे, वो आदेश दिया जा सकता है। यदि वो संपत्ति जल्दी खराब होने की है या उस संपत्ति की प्रकृति अक्षयशील है, यानी स्पीडी एंड नेचुरल डिके होने की संभावना है, और ऐसा करने के सिवाय कोई और उपाय भी नहीं है, तो साक्ष्य लेकर जैसा भी उचित समझे उसके विक्रय या डिस्पोजल का आदेश कर सकता है। एक्सप्लेनेशन दी गई है इसकी कि संपत्ति किन किन को बोलेंगे, तो किसी भी किस्म की संपत्ति या दस्तावेज जो न्यायालय के सामने पेश किया जाता है या जो उसकी कस्टडी में होता है उसे संपत्ति कहेंगे। सबसेक्शन इसका दूसरा बी एक्सप्लेनेशन का है कि कोई भी प्रॉपर्टी जिसके बारे में कोई अपराध क्या प्रतीत होता है या जो किसी अपराध के करने में प्रयोग की गई प्रयुक्त होती है, उस संपत्ति के को हम संपत्ति की परिभाषा में लेंगे। अब आप देखेंगे कि 2007 दो क्रिमिनल कोर्ट केसेस 327 पंजाब एंड हरियाणा का फैसला है, उसके अंदर Pradeep Kumar versus state of Haryana. इसके अंदर क्या था कि सुप्रतदारी थी कार की और car was impounded on the ground that the same was used in rape case. Car was no longer required by the police, vehicle released to the petitioner. अब इस सारी चीज़ को आप देखेंगे कि चार सौ इक्यावन सेक्शन को हम पढ़ रहे थे, तो चार सौ इक्यावन में मैं आपको दूसरी अथॉरिटी एक बताता हूँ कि 2006 तीन क्रिमिनल कोर्ट केसेज पृष्ठ 98 अठानवे, पंजाब एंड हरियाणा की अथॉरिटी है, सेक्शन 15। ये एनडीपीएस का केस था। Vehicle release, trial court to order release of the vehicle if trial was not likely to conclude within six months. ये Gurdeep Singh versus state of Punjab का केस था। इसी प्रकार से Rajesh Kumar versus state of Haryana का केस है 2007 तीन क्रिमिनल कोर्ट केसेज पृष्ठ 27। पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने क्या कहा, ये भी सेक्शन 15 का केस था। Release of vehicle on सुप्रदारी, vehicle used in transportation of a contraband, petitioner registered owner of the vehicle, petitioner already released on bail. If vehicle is allowed to stand in the police station, it would not remain roadworthy. Its machinery, color and tires would be damaged. Trial of the case likely to take a long time. No useful purpose would be served by keeping the vehicle parked in police station, especially when confiscation proceedings have not yet been initiated by the court. और इस प्रकार से दूसरी अथॉरिटी इलाहाबाद हाई कोर्ट की है 2010 तीन क्रिमिनल कोर्ट केसेस छः सौ चौबीस। और एक अथॉरिटी मैं आपको बताता हूँ, 2015 तीन क्रिमिनल कोर्ट केसेस 2011 Raldu Singh versus state of Punjab का केस था, चार सौ इक्यावन का, ये भी सेक्शन पंद्रह, इकसठ और पचासी के तहत था। Release of vehicle on सुप्रदारी, vehicle involved in offence under section पंद्रह, sixty one, sixty eighty five of the NDPS Act. Confiscation of vehicle in question will be considered along with the main case. Trial of the case still pending, vehicle is standing in the police station, no useful purpose will be served if it is allowed to remain in police station, as it will also result into damage to its condition. और इसी पॉइंट के ऊपर Nirmal Singh versus state of Punjab एक अथॉरिटी है, वो ओपीएम के एनडीपीएस का केस था सेक्शन अठारह का, उसमें भी मतलब यही कहा गया है कि थाने के अंदर इस गाड़ी को खड़ा रखने का कोई औचित्य नहीं है। 2007 दो क्रिमिनल कोर्ट केसेस एक सौ छिहत्तर पंजाब एंड हरियाणा। तो अब हम आते हैं सेक्शन चार सौ इक्यावन से आगे बढ़ते हैं, जो सेक्शन चार सौ बावन है। चार सौ बावन इससे पहले कि हम पढ़ें, आप देखेंगे कि चार सौ इक्यावन क्या कहता है। चार सौ इक्यावन उस संपत्ति की कस्टडी और डिस्पोजल बारे है जिसका ट्रायल या जांच पेंडिंग है, और चार सौ बावन उस संपत्ति बारे है जिसके केस का निपटान हो चुका है और उस संपत्ति के डिस्पोजल बारे है। अब आप देखेंगे कि चार सौ बावन क्या कहता है। चार सौ बावन को हम पढ़ते हैं कि जब कोई इंक्वायरी या ट्रायल क्रिमिनल कोर्ट में समाप्त हो जाता है, तब न्यायालय उस संपत्ति या दस्तावेज जो उसके सामने पेश किए गए हैं उनकी या जो उसकी कस्टडी में है या किसी अपराध में प्रयुक्त हुई है उसको नष्ट करने या कॉन्फिस्केट करने या उस व्यक्ति को देकर जो उसके लिए कब्जा का हकदार पाया जाए दे सकता है और उसका किसी दूसरी प्रकार से भी डिस्पोजल कर सकता है। ये सेक्शन चार सौ बावन एक कहता है। और सेक्शन चार सौ बावन दो के ऊपर हम आएंगे। किसी संपत्ति का कब्जे का हकदार होने का दावा करने वाला व्यक्ति सब सेक्शन एक के तहत शर्त पर या बिना शर्त जैसा भी न्यायालय ठीक समझे आदेश दे सकता है। इस शर्त पर या बिना शर्त भी दे सकता है कि वो विदाउट श्योरिटी या विद श्योरिटी बॉन्ड भरे कि यदि सब सेक्शन एक का आर्डर अपील या रिवीजन में अपास्त होता है या मॉडिफाई होता है तो वो न्यायालय को उस संपत्ति को वापस कर देगा। अब सब सेक्शन तीन क्या कहता है कि सेशन न्यायालय भी स्वयं आदेश देने की बजाय सीजेएम को प्रॉपर्टी डिलीवर किए जाने का आदेश दे सकता है और सीजेएम धारा चार सौ सत्तावन, अठावन और उनसठ के अनुसार कार्रवाई कर सकता है। और सब सेक्शन चार क्या कहता है कि यदि संपत्ति पशुधन है या शीघ्र नष्ट होने वाली प्रकृति की है तो उसको छोड़कर या जब उपधारा दो के तहत बॉन्ड एग्जीक्यूट करवाया जाता है तो उपधारा एक के तहत दिया गया ऑर्डर दो माह तक या अपील होने की सूरत में अपील के निपटान तक लागू नहीं किया जाएगा। अब सब सेक्शन पाँच क्या कहता है कि उस संपत्ति के बारे जिसके बारे अपराध क्या लगता है, संपत्ति से तात्पर्य केवल उस संपत्ति से नहीं जो पार्टी के कंट्रोल या कब्जे में रही, बल्कि उससे भी है जो कन्वर्ट या एक्सचेंज हुई। जैसे एक आदमी ने चोरी की और चोरी की जेवरात की और वो जेवरात जो है बेच दी और जेवरात के बदले उसने रुपया मिला, तो संपत्ति जो है उस रुपया भी जो है संपत्ति में आएगा और वो रुपये के बदले उसने ज़मीन खरीद ली, वो ज़मीन भी एक्सचेंज या कन्वर्ट हुई हुई जो प्रॉपर्टी है दैट इज़ आल्सो प्रॉपर्टी और इस सब सेक्शन पाँच के अंदर ये कहा गया है। अब आप देखेंगे कि चार सौ बावन, मैंने जैसा कि आप लोगों को बताया कि चार सौ बावन कहाँ पर किस तरीके से लागू होती है। अब इसके ऊपर एक अथॉरिटी मैं आपको बताता हूँ कि 2006 दो क्रिमिनल कोर्ट केसेस 222 Punjab and Haryana high court की डीबी की अथॉरिटी है, Sunderpal versus state of Haryana. ये अथॉरिटी चार सौ इक्यावन और चार सौ बावन दोनों सेक्शंस को डिस्कस करते हुए सेक्शन 201 के तहत पास की गई है कि case property return by S H O without obtaining any order from the court amounts to destruction of the material evidence as such attacks attracts the provision of section 201 of the Indian Penal Code. अब इस सारे के अनुसार दूसरी अथॉरिटी मैं आपको बताता हूँ, चार सौ इक्यावन और चार सौ सत्तावन के तहत ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की अथॉरिटी है भरत अमृतलाल कोठारी वर्सेस दोसू खां सम समद खान सिंधी 2010 एक क्रिमिनल कोर्ट केसेज पाँच सौ तिरपन सुप्रीम कोर्ट। इसके अंदर क्या कहा गया है कि transportation of 2000 goats and sheeps in eight trucks in cramped manner denying them food and water, offence of cruelty to animals is made out, interim custody given to owner of the goats and sheeps. तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि कई बार इस तरीके के केसेज आपके सामने आएंगे जिनको आप समझेंगे, देखेंगे। जैसे रुपया करेंसी है, डिमोनेटाइजेशन चार सौ बावन के तहत ही मैं आपको एक अथॉरिटी बताता हूँ। 2017 एक क्रिमिनल कोर्ट केसेस सात सौ तिरपन Punjab and Haryana, Ranbir Singh versus state of Haryana का केस था। इसके अंदर क्या हुआ Demonetization, recovery of currency notes of rupees five hundred, cash property allowed to be given to the complainant for conversion, subject to the condition that certified copy of the currency notes bundles would be prepared and retained on the record before releasing the same to complainant. ये क्यों किया जाता है कि ताकि करेंसी जो है प्रचलन में रहे और सरकार का, जनता का काम में बाधा पैदा ना हो। अब एक अथॉरिटी मैं आपको और बताता हूँ, रिलीज ऑफ व्हीकल की बात है। Accused acquitted, state did not file appeal, vehicle order to be released after verification of ownership subject to furnishing adequate security and after imposing certain conditions that in case appeal is filed by the state and in case vehicle is required at any stage, appellant said undertake to produce the same as and when required. ये Veena Rani versus state of Haryana का केस था, 2016 supplement criminal court case 633 Punjab and Haryana. एक अथॉरिटी और बताता हूँ, रिकवरी ऑफ मनी के ऊपर राजस्थान हाई कोर्ट की अथॉरिटी है कि theft, recovery of money, acquittal of offence under section तीन सौ उनासी of the Indian Penal Code, accused not claiming money as his own held, amount rightly refused to be returned to accused. अब पोजेशन और रेस्टोरेशन के ऊपर एक अथॉरिटी बताता हूँ कि conviction of dispossess, dispossessing a person by criminal force, order for restoration of possession can be passed within 1 month of the order of conviction. ये सेक्शन अभी थोड़ी देर में मैं, अ, आपको चर्चा करेंगे। 456 के तहत यह अथॉरिटी यूज होगी। और अब आप देखेंगे कि सेक्शन 452 के बाद हम आते हैं चार सौ, सेक्शन 453 के ऊपर। सेक्शन 453 क्या कहता है? सेक्शन 453 कहता है, इसको ध्यान से देखेंगे कि सेक्शन 453 इस बात की ओर इंगित करता है कि payment to initiate innocent purchaser of money found on accused. अब क्या है कि एक आदमी ने चोरी की, चोरी करके उस संपत्ति को बी को बेच दिया और फिर ए पकड़ा जाता है। ए बताता है कि मैंने वो चोरी की संपत्ति बी को बेच दी। अब बी से वो संपत्ति रिकवर कर ली जाती है और बी ने वो संपत्ति इनोसेंट परचेजर के रूप में खरीद की, ये मानते हुए कि ये उसकी मलकियत है, उसको ये बात नहीं बताई गई कि ये चोरी की संपत्ति है। तो उस आदमी से वो संपत्ति भी ले ली गई और वो आदमी जो चोर था वो उससे पैसे भी ले गया। तो उसकी दोहरी मार हो गई, न उसके पास संपत्ति बची और न पैसा ब-, भी उससे गया। तो अब जब केस का निपटान होता है तो हमारे सामने दो आदमी हैं। एक तो वो जिस आदमी से संपत्ति मिली वो संपत्ति और दूसरा वो जि, जिस आदमी की चोरी हुई, यानी दोनों आदमी क्लेमेंट हैं। तो इस सूरत में क्या कहता है कि जब कोई व्यक्ति किसी अपराध के लिए जिसके अंतर्गत चोरी या चुराई गई संपत्ति को प्राप्त करना है अथवा जो चोरी या चुराई हुई संपत्ति प्राप्त करने की कोटि में आता है और वो दोष सिद्ध हो जाता है और ये साबित कर दिया जाता है कि किसी अन्य व्यक्ति ने चुराई हुई संपत्ति को ये जाने बिना या अपने पास ये विश्वास करने का कारण हुए बिना कि वो चुराई हुई है, उसे क्रय किया है और दोष सिद्ध व्यक्ति की गिरफ्तारी पर उसके कब्जे में से कोई धन निकाला गया है, तब न्यायालय ऐसे क्रेता के आवेदन पर और चुराई गई संपत्ति पर कब्जे के हकदार व्यक्ति को उस संपत्ति के वापस कर दिए जाने पर आदेश दे सकता है कि ऐसे क्रेता द्वारा दिए गए मूल्य से अनाधिक राशि ऐसे धन में से उसे परिदत्त कर दी जाए। यानी जो राशि उस धन से प्राप्त हुई है वो दोनों को इस तरीके से वो कर दिया जाता है। अब जैसे उसने दस हज़ार रुपये का पेमेंट किया था तो दस हज़ार रुपये से ज़्यादा की पेमेंट उसको नहीं होगी। अब सेक्शन चार सौ चौवन की तरफ हम आते हैं तो सेक्शन चार सौ चौवन क्या कहता है कि सेक्शन चार सौ बावन और चार सौ तिरपन के द्वारा या उसके अधीन किए गए जो आदेश हैं उनकी अपील सेक्शन चार सौ तिरपन में हो सकती है। और सेक्शन चार सौ तिरपन का और चार सौ बावन की अपील करने पर क्या होगा? तो सब सेक्शन टू क्या कहता है कि अपील के प्राप्त होने पर ये जो अपीलेट कोर्ट है वो भी निपटारा होने तक उसके ऊपर रोक लगा सकती है। और उसके बाद क्या होगा कि जब ऑर्डर मॉडिफाई होता है, एल्टर होता है या अनल होता है, यानी उस ऑर्डर को रूपांतरित किया जाता है, परिवर्तित किया जाता है या रद्द किया जाता है, तो कोई अतिरिक्त आदेश जो न्याय संगत हो इससे अलग भी अपीलेट कोर्ट को करने का अधिकार होगा। अब सब सेक्शन तीन क्या कहता है? The powers referred in sub section two may also be exercised by the court of appeal. यानी जो ऑर्डर सब सेक्शन एक के तहत उस कोर्ट के द्वारा किया जा सकता था वो अपीलेट कोर्ट के द्वारा भी किया जा सकता है। और रिवीजन या जो भी है अपील, उसमें पुष्टिकरण या पुनरीक्षण न्यायालय भी उपधारा दो के तहत उन शक्तियों का प्रयोग कर सकता है। अब सेक्शन 405 क्या कहता है कि जो अपमान लेखीय या अन्य सामग्री जो है न्यायालय के अंदर पेश हुई है, जैसे सेक्शन दो सौ बानवे, दो सौ तिरानवे, पाँच सौ एक, पाँच सौ दो, जब कोई भी मुकदमा इस तरीके का बना और उसके अंदर नंगे चित्र, नंगे में चित्र के साथ गलत लिखाई या ऐसी दस्तावेज जिससे किसी की डिफेमेशन हो रही थी, मानहानि हो रही थी, उन दस्तावेज को जो पेश किया गया है उन दस्तावेज को क्या किया जा सकता है? न्यायालय दोष सिद्धि व्यक्ति के कब्जे से या उसकी शक्ति से बाहर है तो उसकी नष्ट किए जाने का आदेश दे सकता है। यानी न्यायालय के पास जमा है तो न्यायालय उनको नष्ट करने का आदेश दे सकता है। यदि वो दोषी के कब्जे में है तो दोषी से लेकर के नष्ट करने का आदेश दे सकता है। इसी तरीके से सब सेक्शन टू क्या कहता है कि कोर्ट धारा दो सौ बहत्तर, दो सौ तिहत्तर, दो सौ चौहत्तर और दो सौ पचहत्तर के अधीन दोष सिद्ध सिद्धि पर उस खाद्य पेय, औषधि या जो इस तरह की जो चीज़ें हैं उनको नष्ट किए जाने का आदेश दे सकता है। जैसे दवा थी, फूड था, उसके अंदर मिलावट की गई है तो उन सारे चीज़ों को नष्ट करने का आदेश कोर्ट दे सकती है। अब चार सौ छप्पन क्या कहता है कि जहाँ इमूवेबल प्रॉपर्टी है उसके ऊपर किसी आदमी ने कब्जा कर लिया और कब्जा करने की सूरत में उसके ऊपर केस चला और केस की सूरत में उसकी सज़ा होगी, दोष सिद्धि होने पर उस कब्जे का आर्डर भी लौटाने का माननीय न्यायालय स्थावर संपत्ति जो है यानी इमूवेबल प्रॉपर्टी जिससे व्यक्ति को डिस्पोजेस किया गया था वापस करने का ऑर्डर कर सकती है, यानी रेस्टोरेशन का ऑर्डर कर सकती है। यदि न्यायालय ने जो जो ऑर्डर पास किया कन्विक्शन का, उसमें ऑर्डर कर दिया तो ठीक है, उसमें नहीं किया तो एक माह के अंदर अंदर ऑर्डर पास करना होगा, एक माह के बाद ऑर्डर पास नहीं किया जा सकता। ये यहाँ पर जानने की बात है। अब सब सेक्शन दो क्या कहता है कि where the court trying the offence has not made an order under sub section one, the court of appeal confirmation or revision may if it thinks fit may make such order. मान लिया कि ऐसा कोई ऑर्डर एक महीने के अंदर या ऑर्डर पास करते दफ़ा कन्विक्शन का न्यायालय ने ऑर्डर नहीं किया तो एपिलेट कोर्ट भी इस तरह का ऑर्डर उस की कन्फर्मेशन करते दफ़ा या रिवीजन की सुनवाई करते दफ़ा पास कर सकती है। अब सब सेक्शन थ्री क्या कहता है कि जहाँ पर उपधारा एक के अधीन आदेश दिया गया है वहाँ धारा चार सौ चौवन के उपबंध उसके संबंध में वैसे ही लागू होंगे जैसे वो धारा चार सौ तिरपन के अधीन दिए गए किसी आदेश के संबंध में लागू होते हैं। इस धारा के अधीन दिया गया कोई आदेश ऐसी स्थावर संपत्ति पर किसी ऐसे अधिकारी या उसमें किसी ऐसे हित पर प्रतिकूल प्रभाव नहीं डालेगा जिसे कोई व्यक्ति सिविल वाद के सिद्ध करने में सफल हो जाता है, यानी सिविल कोर्ट के जजमेंट और डिक्री के ऊपर इट विल नॉट इफेक्ट. अब चार सौ सत्तावन क्या कहता है कि जब पुलिस ने किसी संपत्ति को अपने कब्जे में लिया।
और उसकी रिपोर्ट तो मजिस्ट्रेट साहब को की, लेकिन वो संपत्ति जज साहब के सामने पेश नहीं की गई। तो मजिस्ट्रेट इस तरह की संपत्ति के बारे में क्या कर सकता है? May make such order as he thinks fit, जैसा भी वो उचित समझे उसकी डिस्पोजल बारे आदेश कर सकता है। और द प्रॉपर्टी और the delivery of such property to the person entitled to possession thereof, और उस संपत्ति को उस व्यक्ति को भी दे सकता है जिसके लिए वो हकदार पाया जाता है। और in respect of the custody और प्रोडक्शन ऑफ सच प्रॉपर्टी, उसके बारे में जैसा भी उचित समझे वो न्यायालय आदेश कर सकता है। अब सब सेक्शन दो क्या कहता है चार सौ सत्तावन का कि यदि संपत्ति का कोई भी नॉन आदमी नहीं मिलता, अननोन की है पर्सन के ये प्रॉपर्टी किसकी है, तो उस सूरत में न्यायालय क्या करेगा? न्यायालय जो है उसका एक प्रोक्लेमेशन करवाएगा जो छः महीने तक वैलिड होगा और छः महीने के बाद उस संपत्ति का न्यायालय को अधिकार होगा कि कॉन्फिस्केट करके सरकार के हक में कॉन्फिस्केट कर दी गई और उसकी सेल कर दी जाएगी। ये बात सेक्शन चार सौ सत्तावन में जो मैंने बताई, यह सेक्शन चार सौ अट्ठावन इसकी पुष्टि करता है। और सेक्शन चार सौ अट्ठावन क्या कहता है कि if no person within such period establishes his claim to such property and if the person in whose possession such property was found in unable to show that it was legally acquired by him, the magistrate may by order direct that such property shall be at the disposal of the state government and may be sold by that government and the proceeds of such sale shall be dealt with in such manner as may be prescribed. तो इस प्रकार से इसकी भी अपील हो सकती है और वो अपील जो है इसी तरीके से लाई करेगी जिस तरीके से दूसरी किसी ऐसे आदेश के विरुद्ध अपील उस न्यायालय में होगी जिसमें मामूली तौर पर मजिस्ट्रेट द्वारा सिद्ध की गई दोष सिद्धि के विरुद्ध अपील होती है। यानी जैसे एस डी जे एम या जे एम आई सी ने ऑर्डर पास किया तो उसकी अपील सेशन कोर्ट में, और सेशन कोर्ट ने किया तो उसकी माननीय हाई कोर्ट में। इस तरीके से जो हमने पहले वीडियो बनाई थी उसमें थोड़ी सी हमारे से तकनीकी कारण से वो डिलीट हो गई थी, इसलिए इसकी पुनरावृत्ति करनी पड़ी। और अब मैंने सेक्शन चार सौ सत्तावन तक आपको बताया, केवल अब सेक्शन चार सौ उनसठ बचता है। मैं उस चार सौ उनसठ के बारे में भी आपको बता देता हूँ कि power to sell perishable property, जो ऐसी संपत्ति जो पेरिशेबल है, यानी बहुत जल्दी ख़राब होने वाली है, if the person entitled to possession of such property is unknown, और यदि उस व्यक्ति के बारे में ये नहीं पता कि उसका मालिक कौन है और वो एबसेंट है, और property is subject to speedy और नेचुरल डिके, और प्रॉपर्टी ऐसी है कि जो बहुत जल्दी अक्षयशील है, ख़राब हो सकती है, तो फिर क्या है, the magistrate to whom its seizure is reported, वो संपत्ति जिसकी रिपोर्ट मजिस्ट्रेट महोदय को की गई है, तो और मजिस्ट्रेट इस आशय का है कि ये ओनर के हित में होगा कि उस संपत्ति को बेच दिया जाए, तो जो पाँच सौ रुपये से कम की जायदाद है, magistrate may direct at any time to be sold and the provision of section चार सौ सत्तावन और चार सौ अट्ठावन shall as nearly as may be practicable upon to the net proceeds of such sale. With deepest regard मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि हमने सेक्शन चार सौ इक्यावन से चार सौ उनसठ सुपुर्ददारी के बारे में पढ़ा, जो नित्य प्रति हमारे काम आते हैं, इसलिए ये बहुत इम्पोर्टेंट चैप्टर है। इसे सब्सक्राइब करें और यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।